Hello बच्चों, today we are going to start chapter our food. ये chapter 3 है SST का, class 3 DAV school का, ठीक है। तो इसे, इसे हम शुरू करते हैं इस CHAPTER को। पहले मैं इसके बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ। Our food, इसमें क्या है, इसमें फूड्स के बारे में बताया गया है। जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट होते हैं तो सभी स्टेट का अपना एक स्पेशल फूड होता है, तो उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया गया है। जैसे आपका राजस्थान में दाल बाटी चूरमा को ज़्यादा, अ, मतलब मिलता है वहाँ पर, ठीक है, मुख्य है उधर। और, अ, मक्की की रोटी आप और सरसों का साग ये आपका पंजाब में बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है। जैसे डोसा सांभर हो गया, ये आपका तमिलनाडु में बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है। वहाँ का ये, अ, प्रमुख खाना जिसे हम बोल सकते हैं, प्रमुख भोजन है वहाँ का। और फिश एंड राइस आपका वेस्ट बंगाल में ज़्यादा मिलता है, है ना। तो वहाँ के अपने अपने एक प्रसिद्ध जो आपके जो भोजन होते हैं वो हर स्टेट का अपना डिफरेंट होता है, ठीक है। तो इसके बाद ये जो है इसमें डिस्कस किया गया है इस CHAPTER में। तो हम शुरू करते हैं इस CHAPTER को, क्लियर। चलिए शुरू करते हैं। मक्की की रोटी एंड सरसों का साग फ्रॉम पंजाब। जो आपकी मक्की की रोटी एंड सरसों का साग कहाँ से है आपका? पंजाब से है, ठीक है। मक्की की रोटी एंड सरसों का साग फ्रॉम पंजाब। हम्म, उसके बाद में क्या कह रहा है ये, डोसा सांवर सांभर फ्रॉम तमिलनाडु। आपका जो डोसा सांभर है वो कहाँ से है आपका? From Tamil Nadu. Fish and rice, fish और राइस कहाँ मिलती है आपकी? वेस्ट बंगाल। कहाँ पे मिलती है? From west, West Bengal. Dal baati churma from Rajasthan. Rajasthan से क्या मिलता है आपको? दाल बाटी चूरमा, ठीक है। And goshtaba, goshtaba from Kashmir. Wow, the list of mouth watering dishes from different parts of India is endless, endless, ठीक है। तो ये जो भारत के जो हिस्सों में ये जो डिफरेंट तरीके के जो आपको माउथ वाटरिंग डिशेस जो मिलती हैं, इनकी जो, अ, सूची है वो बहुत ज़्यादा एंडलेस है, मतलब बहुत ही ज़्यादा बहुत बड़ी लिस्ट है जिसकी मतलब एंडलेस, ठीक है, एंडलेस है ये लिस्ट। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है इसमें, there is great variety of food item available in different part of India. Means Bharat के विभिन्न भागों में there is great variety of food, uh, items available in different part of India. मतलब भारत की जो इंडिया के जो डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट हिस्से हैं, उन पर जो है वैरायटी ऑफ फूड मिलते हैं, अवेलेबल हैं, ठीक है। Each area has its own speciality, means जो प्रत्येक जो एरिया है, each area has its own, उसका खुद का एक अपने स्पेशल एक प्रसिद्ध खाना है, ठीक है, स्पेशल फूड है उसका। And a visit to that place is incomplete without tasting it, ठीक है।
उस स्थान पर, मतलब उस स्थान की यात्रा उसके स्वाद के बिना अधूरी है। मतलब अगर आप उस स्थान पर गए हैं और आपने उस खाने को नहीं खाया है तो आपकी यात्रा समझो कि वो अधूरी है। आप कहीं भी जाते हो, किसी भी स्टेट में जाते हो तो वहाँ का खाना आप ज़रूर खाइएगा, ठीक है। अगर नहीं तो अधूरा सा लगता है कि हाँ हमने कुछ मिस कर दिया। ओके, इसके बाद में क्या है, can anyone visit Kolkata and not eat rasgulla. Means मतलब कोई भी वहाँ पर आ, कोलकाता जाए और वहाँ पर रसगुल्ला ना खाए। And mishti dohi, go to Nagpur and not taste soan papdi. ठीक है, अगर ना, नागपुर जाते हैं और आप वहाँ पर आ, मतलब आ, सोन पपड़ी ना खाएं तो इस तरीके से मतलब नहीं हो सकता। Can anyone visit Kolkata and not eat rasgulla and mishti dohi और go to Nagpur and not taste soan papdi. ठीक है, इसके बाद में क्या है, there are some dishes, there are some dishes that are cooked only on special occasion like festival, marriages और बर्थ ऑफ चाइल्ड। मतलब कुछ ऐसे व्यंजन होते हैं, कुछ ऐसी डिशेस होती हैं जो कि बनाई जाती हैं, पकाई जाती हैं, कुक की जाती हैं ओनली स्पेशल ओकेज़न। कुछ स्पेशल ओकेज़न जो होते हैं तभी बनाई जाती हैं, जैसे कि कोई फेस्टिवल हो गया, कोई मैरिज हो गया, या फिर बर्थ ऑफ चाइल्ड, जब बच्चे का जन्म होता है तब वो बनाई जाती है। जैसे मोदिक modak is made during the festival of Ganesh, Ganesh Chaturthi. जब गणेश चतुर्थी आती है तो क्या बनाया जाता है, मोदक बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं आपके, मोदक बनाए जाते हैं। No marriage ceremony is complete without laddu. जब तक किसी मतलब जो सेरेमनी होती है, मैरिज जो शादी विवाह जो समारोह होते हैं, अगर इसमें लड्डू नहीं होते हैं तो वो शादी अधूरी सी लगती है ना। तो no marriage ceremony is complete without laddu and barfi. आपने देखा होगा कि जो शादियां होती हैं उनमें लड्डू बर्फ़ी तो ज़रूर ही बनती हैं, ठीक है। जब आप जाते हैं तो एक गिफ्ट आपको मिलता है, डब्बे देते हैं, जब आप आते हैं तो उसमें लड्डू वगैरह तो ज़रूर होते हैं, ठीक है ना। तो ये इसके बिना ही अधूरी रहती हैं, ठीक है। इन नॉर्थ इंडिया, और जो उत्तर भारत है, नॉर्थ इंडिया में क्या है, the mother of new born baby is fed panjiri. मतलब जो आपके जो नॉर्थ इंडिया में जब मदर के जब बेबी होता है तो उसको क्या खिलाया जाता है, उसको पंजीरी खिलाई जाती है, ठीक है। मतलब वो आटे आटा जो रहता है उसको भून के उसकी पंजीरी बनाई जाती है, ठीक है। इस तरीके से वो और उसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाले जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, mostly the food habits of people depend upon two factors. ज़्यादातर जो फूड हैबिट्स होती हैं पीपल्स की, पीपल की, वो डिपेंड करती हैं टू फैक्टर्स पर। दो, दो जो फैक्टर होते हैं उनके ऊपर वो डिपेंड करती हैं, ठीक है।
तो कौन की है, कौन सी है? The climate and the crops grow in that area. सबसे पहले वहाँ की जो जलवायु कैसी है, कैसा वहाँ का क्लाइमेट है, और क्रॉप, वहाँ की जो फसल है उस एरिया में किस तरीके की फसल उगती है, कैसा वहाँ का वातावरण है, कैसी वहाँ की जलवायु हो, तो इन दोनों के, इन दोनों फैक्टर्स के ऊपर क्या करती है, डिपेंड करती है, ठीक है। The people living in the desert, जो पीपल आपके किस में रहते हैं, डेजर्ट एरिया, जो ड्राई एरिया होते हैं ऑफ राजस्थान एंड गुजरात। आपने देखा होगा कि राजस्थान और गुजरात में बहुत ज़्यादा, अ, धूप, मतलब वहाँ पे बहुत गर्मी रहती है, वहाँ पे रेगिस्तान है, ठीक है। अ, find it difficult to get fresh vegetable in the heat and hence, तो ऐसे इट इज़ डिफ़िकल्ट, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है to get the fresh vegetables. वहाँ पर आप ताज़े वेजिटेबल्स नहीं आपको मिल सकती क्योंकि वहाँ पर रेगिस्तान है, ड्राई एरिया है वो, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, इसलिए use a great variety of dals, इसलिए वो दाल्स यूज़ करते हैं डिफरेंट डिफरेंट, अ, वैरायटी की जो होती हैं, ग्रेट वैरायटी की जो दाल्स होती हैं, अचार होते हैं, एंड बेसन ग्राम्स फ्लोर, मतलब जो बेसन होता है उसका जो, अ, आटा बना लिया जाता है, ठीक है, चने का जो आटा होता है, अ, उसका यूज़ किया जाता है वहाँ पर, ठीक है, क्योंकि दाल ख़राब नहीं होती है, दाल आपके पूरे साल चलती रहती है, सभी खाते हैं, यहाँ पे भी खाते हैं, हर, हर जगह खाई जाती है ये दाल, ठीक है। The people living close to sea coast, ठीक है, जो पीपल कहाँ पे रहते हैं आपके सी, मतलब जो समुद्र के उधर आसपास जैसे रहते हैं ना, उधर भी वहाँ पे क्या होता है, अ, अ, in area where the land meet the sea, ऐसा एरिया होता है सी कोस्ट जहाँ पर एरिया, ऐसा एरिया जो where the land meet the sea, मतलब जो लैंड है, जो ज़मीन है वो सी से मतलब मीट करती है, मिलती है, ठीक है। Eat a lot of fish, fish क्या खाते हैं वो ज़्यादातर, वो फिश खाते हैं एंड कोकोनट, वहाँ पर कोकोनट ज़्यादा होते हैं, जैसे आपके केरल में हो गया, केरल में क्या है ज़मीन और वो मतलब वहाँ पे क्या है कि समुद्र है वहाँ पर, तो वहाँ पे कोकोनट के, अ, वो, अ, ट्रीज़ बहुत ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। जैसे Kashmiris drink a lot of kahwa, जो कश्मीरी होते हैं वो क्या खाते हैं, वो क्या ड्रिंक करते हैं, क्या लेते हैं, वो ज़्यादातर कहवा लेते हैं। ये एक टी होती है, एक चाय होती है, जैसे हम चाय पीते हैं घरों में, ऐसे ही वहाँ पे कहवा बोला जाता है उस चीज चाय को, ठीक है। हम यहाँ चाय बोलते हैं, वहाँ पे कहवा पी बोला जाता है उसको। To keep the cold away, मतलब ठंड से बचने के लिए, to keep the cold away. समझ में आ गया। इसके बाद में क्या है, इसके बाद में do you know all over India, all over India people use a variety of flour to make chapati from wheat, rice, corn, soybean, kut-, kuttu, sing-, singara, है ना, कुट्टू, सिंगारा, चना एसेट्रा, रोटी, ठीक है, from backbone of the food eaten in India. Means all over India people use variety of flours to make chapati.
वेराइटी ऑफ फ्लावर्स का यूज़ करते हैं चपाती बनाने के लिए, फ्रॉम वीट, राइस और कॉर्न, सोयाबीन, कुट्टू, सिंगारा से। सिंगारा से भी आपको कूट-, कूटू जो होता है, सिंगारा जो होता है, उससे भी आपकी चपाती बनाई जाती है ना, चना होता है उससे भी चपाती बनाई जाती है, उनसे भी रोटी वगैरह बनाई जाती है। हम्म, तो ये इस तरीके से इसमें दिया गया है। Okay, the people of Punjab, जो पीपल, जो वहाँ के जो लोग हैं पंजाब के, grow a lot of wheat, वो मतलब बहुत ज़्यादा अनाज पैदा करते हैं। And hence their staple diet is chapatis. जो उनकी जो स्टेपल डाइट होती है वो क्या है आपकी चपाती होती है। वो चपाती मतलब वहाँ पे अनाज ज़्यादा पैदा होता है। Rice grow well in South India, जो आपका जो राइस है वो कहाँ पर ग्रो होता है, वो आपके साउथ में ज़्यादा, जो आपके, अ, दक्षिण भारत में जैसे केरला हो गया है ना, इधर की तरफ ज़्यादा राइस, अ, पैदा वहाँ पर उत-, वो होता है, ग्रो होता है, ठीक है। So it forms that staple diet of South Indians. तो एक तो उनकी जो स्टेपल, अ, स्टेपल डाइट जो होती है साउथ इंडियंस की, वो क्या होती है, वो राइस। आपने देखा डोसा वगैरह खाते हैं तो डोसा किससे बनता है, वो राइस से ही बनता है, क्योंकि वहाँ पर क्या है, राइस ज़्यादा होता है उधर की तरफ। ओके, इसके बाद में क्या है, हम्म, Smith went to Gurudwara with his parents. After listening to Shabad prayer songs they went for langar. ठीक है, they were served hot and tasty dal, salad and chapati on pattal. ठीक है, जो पत्तल होती हैं उन पर सर्व किया। Okay, plate made of dried leaves, जो प्लेट्स जो बनी हुई थी वो किसकी बनी हुई थी, सूखे जो लीव्स होते हैं, ड्राइड लीव्स होते हैं, उसकी बनी थी। ठीक है, Smith enjoy sitting with hundreds of people in row and having langar. Okay, इसके बाद में क्या कह रहा है, nowadays the food habits and tastes, tastes of people are changing. अब, अब जो है नाउ डेज, नाउ डेज अभी क्या है कि, अ, जो फूड हैबिट्स हैं और एंड टेस्ट ऑफ पीपल, जो लोगों का जो टेस्ट है वो क्या चेंज हो रहा है। क्यों चेंज हो रहा है? और पंजाबी फैमिली में एंजॉय डोसा, जो एक पंजाबी फैमिली है वो मतलब अपना, अ, मतलब वो डोसा खा सकते हैं। And, and, and a South Indian family में लव ईटिंग स्टफ पराठास। मतलब ऐसा कोई रोक टोक नहीं है कि, आ, वो, अ, केरला के लोग हैं तो वो पराठा नहीं खा सकते। यहीं की, यहाँ की इंडिया की इतनी अच्छी संस्कृति है कि हम सभी का, सभी जो हम, अ, एक स्टेट का खाना पसंद करते हैं, दूसरे स्टेट का हम खाना प-, पसंद करते हैं। ठीक है, हम साउथ का, साउथ जो है, साउथ इंडिया का हमें डोसा बहुत पसंद आता है। तो इस तरीके से ऐसा कुछ नहीं है कि हम अगर अपने ही स्टेट में रहता है तो हमें अपनी ही चीज़ें पसंद है। कोई कुछ भी खा सकता है। कुछ वो इस वजह से है कि मान लो साउथ इंडिया का कोई भी कोई व्यक्ति अगर यहाँ पे आता है जॉब करने के लिए तो वो जाहिर सी बात है कि वो चपाती वगैरह खाएगा। यहाँ का बंदा अगर कोई वहाँ पे केरला जाता है तो वो डोसा और वो सारी चीज़ें खाएगा, क्योंकि वहाँ के जो क्लाइमेट्स के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, इसके बाद में क्या कह रहा है ये, साउथ इंडियन फैमिलीज में love eating stuff paratha. People are moving from one state to another for living, business and education. अभी मैंने यही बताया था, जो पीपल हैं वो मूव करते हैं from one state to another for living, रहने के लिए, बिजनेस के लिए, एजुकेशन के लिए, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर दूसरे स्टेट में जाते हैं, तो उनकी जो खाने की जो आदतें हैं वो भी बदल जाती हैं। ठीक है, many people even move from one country to another, they enjoy the dishes of the place where they live as well as their own tradition dishes. ठीक है, जब आप कोई भी व्यक्ति होता है, कोई भी व्यक्ति जो कोई पर्सन है, अगर मान लो वो कहाँ जा रहा है, अपने एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि वो जो है वहीं की उसकी ही चीज़ें खाएगा, वहाँ पे उसी की चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं। Okay, they live as well as their own tradition dishes. Okay, now let us find out where does the food come from. We get most food item from plants and animals. Now let us find out. अब हम क्या करते हैं, फाइंड आउट करते हैं वेयर डज फूड कम, कहाँ से आता है ये फूड, भोजन कहाँ से मिलता है। We get most food item from plants and animals. हम जो मोस्ट जो फूड, हम जो ज़्यादातर जो खाना है वो हमें प्राप्त होता है प्लांट से और एनिमल्स से। ठीक है, इसके बाद में क्या है, wheat, sorry wheat, wheat, rice, pulses means dal, vegetables, fruits and spices comes from plants. ठीक है, जो आपके अनाज हो गया, राइस हो गया, पल्सेस हो गई, वेजिटेबल्स हो गई, फ्रूट्स, स्पाइसेस, मिर्च मसाले जो होते हैं, ये सभी आपको प्लांट से मिलते हैं। ठीक है, some vegetables are cooked and some are eaten raw. मतलब जो कुछ जो वेजिटेबल्स होती हैं उनको हम पकाकर खाते हैं और कुछ को हम कच्चा ही खा लेते हैं। ठीक है, उनको हम पकाते नहीं हैं। ठीक है, most fruits are eaten when they are ripe. Dry fruits like almonds, walnut, pista etcetera are first dried and then eaten.
इसके बाद में क्या कह रहा है, spices are an important part of Indian cooking. जो आपकी जो स्पाइसेस हैं, जो आपके जो मिर्च मसाले जो होते हैं, ये आपके इम्पोर्टेंट पार्ट हैं इंडियन कुकिंग का, ठीक है, क्योंकि बिना यहाँ पे ये स्पाइसेस, यहाँ पे जो मिर्च मसाले यूज़ किए बिना तो हमारा कोई खाना बन ही नहीं सकता, ना ही हमें कोई टेस्ट आता है उसमें, ठीक है। Some spices are eaten fresh as well as in dried form. मतलब कुछ स्पाइसेस जो होती हैं उनको खाया जाता है फ्रेश, ताज़ा खाया जाता है, जैसे कि आपका जिंजर हो गया, गार्लिक हो गया, इनको हम ताज़ा ही खाते हैं। और कुछ को हम ड्राइड जो सूखी होती है उनको खाते हैं, जैसे कि आपकी काली मिर्च हो गई, ठीक है, लौंग हो गई, तो ये क्या है, ड्राइड होती हैं ये, ठीक है, ओके। इसके बाद में some spices are eaten fresh as well as in dried form like ginger, turmeric etcetera, ठीक है, okay. Most spices are dried and then use like pepper. जो कि जो आपकी ज़्यादातर जो आपकी जो स्पाइस जो ड्राइड होती हैं एंड then used लाइक, तब उनका यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपका पेपर हो गया, पेपर की काली मिर्च जो होती है ब्लैक पेपर बोलते हैं, क्लोव्स हो गई, लौंग हो गई एंड रेड चिलीज़, ठीक है, लाल मिर्च हो गई। Okay, India is the largest producer of spice in the world, क्योंकि इंडिया ही सबसे बड़ा क्या है, उत्पादक देश है किसका, स्पाइसेस का। मतलब जितने भी मिर्च मसाले होते हैं वो इंडिया में ही बनते हैं और इंडिया से बाहर जाते हैं, ठीक है, इंडिया में ही सबसे ज़्यादा मिर्च मसाले, वो नंबर वन ही समझ लीजिए। ओके, इसके बाद में क्या है, do you know more and more people are giving up non vegetarian food because vegetarian food is healthier and easy to digest as compare to non vegetarian food. More and more people are giving up, मतलब वो छोड़ रहे हैं, क्या छोड़ रहे हैं वो, मतलब वो नॉन वेज खाना वो उन्होंने वो छोड़ रहे हैं, क्योंकि जो आपका जो आप ये जो आपका ये वेजिटेरियन जो फूड होता है वो आपका हेल्दी होता है एक तो, ठीक है, वो हार्मफुल नहीं होता, काफ़ी हेल्दी होता है। और दूसरा क्या होता है कि वो ईजी होता है उसको डाइजेस्ट करना, उसको हम जो आपके ये जो वेजिटेबल्स जो होती हैं उनको ईजीली डाइजेस्ट किया जा सकता है as compare to non vegetarian food. Okay, इसके बाद में क्या है, we get milk, egg, mutton, chicken and fish from animals. हम प्राप्त करते हैं क्या, milk, egg, mutton, chicken and fish from animals. Different recipes are followed in different state of India for preparing non-vegetarian dishes. Means we get milk, egg, mutton, chicken and fishes from animals. Different recipes are followed in different state of India for preparing non-vegetarian dishes. Do you know? In some part of the world, Cockroaches, snakes, snail and even ant eggs are eaten. बिल्कुल खाया जाता है। एक हमारा एक इंडिया ही एक ऐसा देश है, हम बहुत मतलब हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारत में पैदा हुए हैं, क्योंकि भारत ही एक ऐसा देश है जो जहाँ पे अच्छा खाना पीना है। आप किसी भी देश में जो इतने बड़े बड़े जो बहुत अच्छे हाई स्टैंडर्ड जो देश आप समझते हो ना, आप कभी उनके अंदर जाके देखना वो क्या खाते हैं। उनके लिए खाने तक का खाना नहीं है और वो ऐसा शो ऑफ करते हैं जैसे पता नहीं सब कुछ यहीं मिलता है। कहते हैं ना कि आप ऐड देखते हैं, ऐड में जो भी दिखाते हैं वही सच लगता है। ऐसे ही ये शो ऑफ करते हैं और अपनी अपना ऐड करते हैं एक तरीके से कि हम ये हैं वो हैं, और हमें आदत नहीं है इंडियंस को, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा खाना इंडिया में ही होता है as comparison to other another. किसी भी कंट्री में चले जाइए, आप चाइना में चले जाइए, वहाँ पे से सारी चीज़ें खाई जाती हैं जो इसमें बता रखा है, जैसे कि यहाँ पे cockroaches, snakes, snail and even egg of ant, मतलब एंट के जो एग्स होते हैं, मतलब इन सब चीज़ों को खाया जाता है इनको। तो ये वहाँ पे खाना होता ही नहीं है एक्चुअल में, ठीक है। तो वी आर, हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारत में हैं, ठीक है। आगे इसके बाद में क्या है, do not waste food, do not waste food. Raju went to birthday party. Raju कहाँ पर गया? बर्थडे पार्टी में गया। He picked up a plate and filled it up, filled it up. He ate only a small portion and put it his plate down. मतलब उसने कुछ ही खाया था, स्मॉल पोर्शन ही खाया था उस प्लेट में से, और फिर उसको क्या कर दिया, उसको रख दिया। Suresh did not like it, Suresh did not like it. He said, उसने कहा, why did you waste so much food, तुमने ये इतना सारा फूड क्यों वेस्ट किया। You should take only small portion, तुम्हें क्या है स्मॉल पोर्शन, थोड़ा सा ही फूड लेना चाहिए था। And then take some more if you want, और ले लेते अगर तुम्हें चाहिए था तो। If you want, अगर तुम्हें, if you want, अगर तुम चाहते हो तो और ले सकते, ठीक है, और ले, और लेते। Raju felt sorry and promised, और उसने प्रॉमिस किया नेवर टू वेस्ट फूड, ठीक है, और उसने प्रॉमिस किया कि वो फूड को वेस्ट नहीं करेगा। Clear. Some people waste food, some peoples, कुछ लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, वेस्ट करते हैं फूड को, ठीक है। They are either greedy और thoughtless. Many children do not finish their tiffin that they bring to school. They should not waste food. उनको अपना वो फूड जो है वेस्ट नहीं करना चाहिए। There are many people in our country who are very poor and can not buy food. There are many people in our country who are, who are very poor, जो कि क्या है बहुत ज़्यादा पुअर हैं, एंड कैन नॉट बाय फूड, जो कि फूड को बाय नहीं कर सकते, खरीद नहीं सकते। Moreover nature give us food to eat not to waste. Okay, इसके बाद में क्या है, we must become responsible and never waste food, water और electricity. We must eat balance diet. हमें, हमें ज़रूर खा, खाने चाहिए, मतलब इम्पोर्टेंट है हमारे लिए खाना, balance diet to remain healthy and happy. Okay, 5 principle of food. 5 principles क्या है फूड के आपके, 5 सिद्धांत, ठीक है। तो buy only what you need, buy only what you need, वही खरीदो जो तुम्हें ज़रूरत है, जिसकी तुम्हें ज़रूरत है, ठीक है। बाय ओनली what you, क्या तुम्हें ज़रूरत है वही, मतलब उसको ही हमको परचेज करना है। Cook it with love, cook it with love, okay, प्यार से उसको पकाओ, है ना। Cook it with love, serve it beautifully, serve it beautifully, eat a balance diet. और आपको ईट करनी है क्या, balance diet, okay. Take only, take only as much as you need, take only as much as you need, okay. Never never waste food, never never waste food. तो इसमें क्या दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको। चलिए क्वेश्चंस कर लेते हैं। Something to know, something to know, इसके में क्या है, tick the correct option, tick the correct option. तो करते हैं इसे हम। What is the food speciality of West Bengal? अब बताइए वेस्ट बंगाल में जो फूड है वो कौन सा है। What is the food speciality of West Bengal? Dal baati churma, fish rice या गोस्तवा? फिश राइस, ठीक है। इसके बाद में क्या है, the staple diet of Punjab, the staple diet, जो स्टेपल डाइट है पंजाब की वो क्या है आपकी, चपातीस, राइस एंड या फिर कॉर्न। तो क्या है आपकी चपातीस, ओके। वहाँ पर अनाज ज़्यादा होता है तो चपातीस बनती है, okay. The vegetable that can be eaten cooked as well as raw, कौन सी ऐसी वेजिटेबल्स है जिसको आप पका के भी खा सकते हैं और कच्चा भी खा सकते हैं? तो क्या है आपका कैरेट। कैरेट को आपने देखा होगा कि आप कच्चा भी खा सकते हो और उसे पका के भी खा सकते हो, ठीक है। इसके बाद में क्या है, the spice that is commonly eaten fresh is pepper, ginger या क्लोव। जिंजर, जिंजर को आप फ्रेश भी खाते हो, खाते हो जिंजर, हम्म, ठीक है। इसके बाद में क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स। अब आपके फिल इन द ब्लैंक्स आ गए। हेल्प बॉक्स दे रखे हैं आपको, पीकल्स, प्लांट्स, ड्राइड, क्लाइमेट और एनिमल्स, ओके। चलो इसको फिल करते हैं। Food habits of people depend on, किस पर डिपेंड करती हैं फूड हैबिट्स? क्या पीकल्स पे डिपेंड करती हैं, प्लांट्स पे डिपेंड करती हैं, ड्राइड पे या क्लाइमेट पे? किस पे डिपेंड करती हैं आपकी? क्लाइमेट पे, ठीक है। तो क्या लिख देंगे हम, क्लाइमेट, ओके। जो आपकी जो फूड हैबिट्स हैं वो आपके वहाँ की जलवायु पर डिपेंड करती हैं। And crops grow in that area, ठीक है। इसके बाद में क्या है question, we get milk from, हमें मिल्क मिलता है, किससे मिलता है? पीकल से मिलता है, प्लांट से मिलता है, ड्राइड से या एनिमल से? हमें मिलता है वो एनिमल से। क्लियर? ओके। इसके बाद में नेक्स्ट क्या कह रहा है? पीपल ऑफ राजस्थान, जो राजस्थान के जो लोग हैं, use a great variety of, क्या यूज़ करते हैं वो? पीकल। क्या यूज़ करते हैं वो? पीकल, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा रेग, वहाँ रेगिस्तान है, वहाँ बहुत गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पर फ्रेश वेजिटेबल्स उपलब्ध नहीं होती है, इसलिए वो वहाँ पे पीकल बना लेते हैं, अचार बना लेते हैं, आम का अचार, बहुत सारे अचार बना लेते हैं, वेजिटेबल्स के अचार बना लेते हैं और वो उनके पूरे साल चलते रहते हैं। ठीक है, तो क्या जाएगा? Pickle, P I C K L E S. Clear हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Next fill in the blanks. Most spices are and used. Most spices, देखें क्या आएगा, most spices are plants, dried, climates या एनिमल्स। तो क्या होगा? मोस्ट स्पाइसेस आर ड्राइड. ठीक है, आप खुद लगाइए सुझाव, आप पता करोगे तो इसमें आपका जो most spices are dried and used. Okay, इसके बाद में क्या कह रहा है ये, we get most food item from, कहाँ से मिलता है आपको फूड? फ्रॉम प्लांट्स। किससे मिलता है आपको? प्लांट्स से। ओके, आप इसमें देख लीजिए। ओके, प्लांट्स। ओके, तो यहाँ से आपको ये मिलता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, मैच बॉक्स करते हैं, match the following, match the following. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं। कोलकाता, कोलकाता में क्या है आपका? कोलकाता में सबसे ज़्यादा क्या मिलता है आपको? क्या सरसों का साग मिलता है आपको? हम्म? क्या वहाँ पे डोसा मिलता है कोलकाता में, गोस्तवा मिलता है, रसगुल्ला मिलता है, या फिर आपका मोदक मिलते हैं? तो कोलकाता में मिलता है आपका रसगुल्ला, है ना। कोलकाता में क्या मिलता है आपका? रसगुल्ला। गणेश चतुर्थी, गणेश चतुर्थी पे क्या मिलता है आपको? सरसों का साग मिलता है, मतलब बनता है, डोसा बनता है, गोस्तवा बनता है, या मोदक बनते हैं। तो क्या बनता है आपका? मोदक। क्या बनते हैं गणेश चतुर्थी पर? मोदक। ठीक है। पंजाब, पंजाब में क्या होता है आपका? सरसों का साग, डोसा या फिर बस गोस्तवा। तो क्या होता है कि पंजाब में है आपका सरसों का साग। ठीक है, क्या बनता है वहाँ पर? वहाँ की जो, अ, अ, जो फेवरेट डिशेज है सरसों का साग, मक्के की रोटी। ओके, तमिलनाडु, तमिलनाडु में क्या है आपका? डोसा, क्योंकि दक्षिण एरिया है ये भारत का, तो वहाँ पर राइस ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पर डोसा ज़्यादा बनता है। क्लियर। आगे कश्मीर, कश्मीर में गोस्तवा, कश्मीर में क्या बनता है आपका? गोस्तवा। क्लियर हो गया, समझ में आ गया आपके ये? चलिए नेक्स्ट करते हैं, क्वेश्चन आंसर हो गया आपके। Question answer, why are the food habit of people changing? जो फूड हैबिट्स हैं पीपल्स की, लोगों की, वो क्यों चेंज हो रही हैं? क्वेश्चन ये पुट किया जा रहा है, तो क्यों हो रही हैं? बिकॉज पीपल आर मूविंग, क्या लिखोगे? बिकॉज, कैसे लिखोगे? B E C A U S E, because people, P E O P L E, people are moving, people are moving, ठीक है, कहाँ मूव कर रहे हैं वो? People are moving from, from One, one state, one state to another state, another, another state, another for living. क्या लिख दोगे? F O R for living. Okay, इस वजह से उनकी जो फूड हो रही है लिविंग के लिए, और किसके लिए हो रहे हैं वो? बिजनेस के लिए। किसके लिए जा रहे हैं वो? लिविंग, रहने के लिए और बिजनेस के लिए, एंड, एंड एजुकेशन, ठीक है, एंड एजुकेशन। ओके, तो इस वजह से उनकी जो फूड हैबिट्स हैं वो चेंज होती जा रही हैं। समझ में आ गया इसका क्वेश्चन का आंसर। सेकंड क्वेश्चन क्या, क्या कह रहा है? Name the 3 foods item that we get from plants. अब आपको इसे आपका फूड राइस, वीट, ठीक है, और क्या मिलता है आपको? Right, wheat and fruit, vegetables, ठीक है, वेजिटेबल्स, ओके, वेजिटेबल्स हो गया। ओके, तो rice, wheat and vegetables, okay, fruit भी लिख दीजिएगा। तो ये सभी आपको कहाँ से मिलते हैं? आपको ये सब प्लांट से मिलते हैं। Okay, list 2 factors that influence the food habits of people. वो दो दो फैक्टर बताने हैं हमें जिससे जो वहाँ की जो पीपल की जो फूड हैबिट्स हैं वो, वो प्रभावित करती हैं, वो प्रभाव डालती हैं। तो कौन कौन सी है वो? क्लाइमेट्स एंड क्या, पहला क्या है आपका वो फर्स्ट है, पहला क्या है? क्लाइमेट, द क्लाइमेट। पहली क्या है जो आपको इन्फ्लू वो करती है, प्रभावित करती है? The climate. एंड दूसरा क्या है बेटा आपका? दूसरा है crop grow in that area. क्या है? Crop grow, G R O W, grow in that area, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं। तो पहली क्या है? ने, list 2 factors that influence the food habits of people. तो पहला कौन सा है? द क्लाइमेट, सबसे पहले वहाँ की जलवायु। दूसरा crop. Name 3 food item that we get from animals. तो कौन से हैं, हम क्या लिखेंगे? वी गेट, वी गेट क्या मिलता है आपको? मिल्क, ठीक है, क्या मिलता है आपको? मिल्क। दूसरा क्या मिलता है? एग, ठीक है, एग्स और मटन, ओके, क्या मिलता है आपको? मटन और चिकन, ठीक है। तो ये आपको किससे मिलते हैं? चिकन की स्पेलिंग कहाँ लिखूँ मैं, चलिए यहाँ लिख देते हैं, चिकन की स्पेलिंग लिख देते हैं, chicken, C H I C K E N, chicken, okay. तो ये आपको कहाँ से मिलते हैं? आपको ये एनिमल से मिलते हैं। तो ये question, the following questions, answer the following question. तो पहले क्या कह रहा है? Why are the food, why are food habits of people changing.
जो पीपल्स की जो फूड हैबिट्स हैं वो क्यों चेंज हो रही हैं? तो क्यों चेंज हो रही हैं? तो इसका आंसर क्या है? The food habits of people are changing because people are moving from one state to another. जो पीपल हैं वो कहाँ मूव कर रहे हैं? One state to another, from one country to another, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में। फॉर किस लिए लीव कर रहे हैं? For living, business and education. और किसके लिए कर रहे हैं वो? एजुकेशन के लिए। क्लियर हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है name 3 food items that we get from plants. हमें वो फूड 3 आइटम्स बताने हैं जो कि हमें प्लांट से मिलते हैं। तो प्लांट से कौन-कौन से फूड आइटम मिलते हैं आपसे? राइस, वीट, पल्सेस और फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सभी आपको कहाँ से मिलती हैं? प्लांट से मिलती हैं। तो चलिए हम 3 आइटम्स लिख लेते हैं। The 3 food items that we get from plants are rice, wheats and pulses and उसके बाद में फ्रूट भी लिख सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि सिर्फ, अ, यही पूछे गए हैं, और वेजिटेबल। ओके, और क्या मिलते हैं आपको? वेजिटेबल। ठीक है, तो ये आपके कंप्लीट हो गया। उसके बाद में क्या है? List, hmm, list 2 factors, list बतानी है हमें 2 factors that influence the food habits of people. दो, अ, फैक्टर्स बताने हैं हमें जो कि प्रभावित करते हैं किसको? Food habits of people. People की जो फी-, फूड हैबिट्स होती हैं उनको क्या करते हैं वो? प्रभावित करते हैं। तो कौन से हैं वो? The 2 factors that influence the food habits of people are climate, सबसे पहले क्या है आपकी जलवायु, and crops grow in that area. और दूसरे क्या है आपकी? नंबर 1 पे क्या बोलोगे आप? नंबर 1 पे the climate and number 2 पे क्या है आपका? The crops grow in that area. Okay, इसके बाद में क्वेश्चन 4, क्वेश्चन 4 क्या कह रहा है? Name the, name 3 foods, food item that we get from animals. 3 food items के नाम बताने हैं जो कि हमें किससे प्राप्त होते हैं, आपके एनिमल्स से मिलते हैं। तो कौन से हैं वो food, 3 food items? The 3 food items that we get from animals are milk, mutton and fish. ठीक है, तो वो आपको किस, कौन से हैं? Milk, mutton and fish. Okay, question fifth, question fifth क्या कह रहा है आपको? क्वेश्चन फिफ्थ है why is it important Not to waste food, water and electricity. Write 2 points for each. उसके 2 पॉइंट्स लिखने हैं हमें प्रत्येक के, किसके? फूड के बारे में लिखने हैं, इलेक्ट्रिसिटी के बारे में लिखने हैं आपको, और तीसरा कौन सा है आपका? वाटर के बारे में लिखने हैं कि हमें इनको ये क्यों महत्वपूर्ण है, इनको मतलब वेस्ट नहीं करना है। तो इसके ऊपर हमें 2 पॉइंट्स लिखने हैं। सबसे पहले आपने we should not waste food, water and electricity. सबसे पहले हम फूड ले लेते हैं। तो फूड में क्या है? फूड में आपका आ गया nature give us food to eat not waste. जो प्रकृति होती है वो हमें फूड देती है खाने के लिए, ना कि वेस्ट करने के लिए। Poor people are not getting food. जो पुअर पीपल हैं वो, अ, उनको फूड नहीं प्राप्त हो रहा है। And water, water is life, water एक ज़िंदगी, मतलब water is life, everyone needs water. Okay, उसके बाद में इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी के तो 2 पॉइंट्स क्या है? इलेक्ट्रिसिटी इट इज़ लिमिटेड, जैसे आपका वाटर लिमिटेड है, फूड भी लिमिटेड है, तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी क्या आपकी लिमिटेड है। We can not live without electricity, हम इसके बिना नहीं रह सकते इलेक्ट्रिसिटी के बिना, ठीक है, क्योंकि हमें अब, अ, जो मॉडर्न आपकी जो लाइफ हो गई है इसमें आप बिना इलेक्ट्रिसिटी के नहीं रह सकते हैं, ठीक है। तो ये आप इनके, इनको हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये नहीं कि आपने फ़ैन चला कर छोड़ दिया या फिर कोई भी इलेक्ट्रिसिटी कुछ भी, अ, चल, आपने, अ, टीवी को चला के छोड़ दिया, जो भी आपकी एलईडी जो रहती है उसको चला के छोड़ दिया, कुछ भी कोई भी आइटम आप चला के छोड़ देते हो, वो नहीं करना चाहिए हमें, ठीक है। तो आपको ये, ये आपका CHAPTER कंप्लीट हो गया है। आप अगर आपको ये CHAPTER समझ में आया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चैनल का नाम है Good Nice channel. Okay, Good Nice channel, thank you. और साथ में मुझे ये भी बताना था कि, अ, ये जितनी भी वीडियोस हैं आपकी वो सारी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने, अ, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार चेक कर लीजिए, सारी वीडियोस उसमें अवेलेबल हैं, ठीक है। Okay, thank you.